कोरोना वायरस कोविड 19 हर गुजरते दिन के साथ एक भयानक रूप लेने लगा है। आंकड़े बढ़ रहे हैं और इसके साथ बढ़ रही है तो मेरी और आपकी चिंता। इस वक्त 180 के तकरीबन मुल्क इस कोरोना वायरस की चपेट में है, लेकिन इसका इलाज क्या है, आखिर ये परिस्थितियाँ कब बदलेगी, ये एक ऐसा सवाल है जो कि हर किसी के जहन में है, लेकिन इसका जवाब किसी के पास नहीं। नमस्कार, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का हमारे इस खास कार्यक्रम में। आपके साथ मैं हूँ प्रिया। एक बार फिर से हम हाजिर हैं आपके सामने विश्व के तमाम ताजा आंकड़ों के साथ और आपको ये एहसास दिलाने कि आप सतर्क हो जाइए, संभल जाइए, क्योंकि अगर हम अभी भी नहीं चेते तो कोरोना बहुत भयानक रूप ले लेगा, जिसकी शायद कल्पना हमने और आपने नहीं की होगी। 180 के तकरीबन मुल्क इस वक्त कोरोना वायरस की चपेट में है। कई जिंदगियाँ जा चुकी है, कई लोग हैं जो कि बेबस हो गए हैं, कई सुपर पावर कंट्रीज हैं जिसके पास सवाल यह है कि आखिर अब करें क्या, क्योंकि तमाम जो एक्सपर्ट्स हैं, तमाम जो वैज्ञानिक हैं, उनके सामने ये सवाल आ गया है कि आखिर ये परिस्थितियाँ कब बदलेगी। एक बार हम आपको फिर से दिखाते हैं कि क्या कुछ मौजूदा परिस्थिति है विश्व भर में। सबसे पहले बात सुपर पावर कंट्री अमेरिका की, सुपर पावर कंट्री जिसके पास तमाम तरह की सुविधाएँ हैं, लेकिन कोरोना के आगे वो तमाम सुविधाएँ, वो तमाम फैसिलिटीज बहुत छोटी नजर आ रही हैं। देखिए अमेरिका में क्या इस वक्त सूरत हाल है, एक लाख चार हजार तीन सौ छियालीस मामले आम सामने आए हैं। ये वो आंकड़े हैं, ये वो पेशेंट्स की संख्या है जो अमेरिका में इस वक्त कोरोना से संक्रमित है। मौत के आंकड़े की बात कर ली जाए तो सत्रह सौ चार, सत्रह सौ चार लोगों ने अपनी जिंदगी गंवा दी अमेरिका में, सुपर पावर कंट्री में। ठीक होने की जो तादाद है वो 2527 है। समझिए आंकड़ा कितना कम है। ये बात सुपर पावर कंट्री की हो रही है, अमेरिका की हो रही है, जिसके पास तमाम तरह की चीजें हैं, लेकिन फिर भी कोरोना के मुकाबले में कहीं ना कहीं अमेरिका भी इस वक्त संघर्ष कर रहा है। अगर 24 घंटे की बात कर ली जाए तो ये आंकड़ा भी आपको डराएगा और आपको सचेत करेगा। देखिए 24 घंटे में अमेरिका से 18,702 मरीज सामने आए हैं जिनमें कोरोना की पुष्टि हुई है। मौत का आंकड़ा यहां पर 409 हो जाता है, जबकि ठीक होने वालों की जो तादाद है वो महज 3 है। समझिए इन आंकड़ों को और ये आप अंदाजा लगाइए कि परिस्थितियाँ इस वक्त कितनी भयानक हो चुकी हैं, क्योंकि सुपर पावर कंट्री अमेरिका, तमाम सुविधाएँ, तमाम फैसिलिटीज हेल्थ के मामले में सबसे नंबर 1, लेकिन किस तरीके से हश्र इस वक्त हुआ है अमेरिका का कि वहां पर इस वक्त सबसे ज्यादा प्रभाव देखने को मिल रहा है इस वक्त कोरोना का।
अंदाजा लगाइए कि स्थितियाँ कितनी विषम हो चुकी है अमेरिका की। वहां की गवर्नमेंट ने तमाम सख्ती बाद में दिखाई, हालांकि इसके लिए सवाल भी उठ रहा है कि आखिर पहले ये तमाम सख्ती क्यों नहीं बरती गई, लेकिन अभी भी वक्त है और ये जो तमाम आंकड़े इस वक्त हम आपको दिखा रहे हैं ये आपको सचेत करता है, ये आपको बताता है कि कृपया आप अब भी संभल जाइए, क्योंकि परिस्थितियां कितनी भयावह बच-, बनी हुई है समूचे विश्व में, इसका अंदाजा आप इन आंकड़ों के जरिए लगा सकते हैं। अब बात इटली की, देखिए किस तरीके से चीन के बाद जो यूरोपीय देश हैं, देश हैं उनमें कोरोना का असर देखने को मिल रहा है। इटली में जो ताजा आंकड़े हैं ये देखिए, छियासी हजार पांच सौ दो, छियासी हजार पांच सौ दो कुल मामले अभी तक इटली से सामने आए हैं जिनमें कोरोना की पुष्टि हुई है। नौ हजार एक सौ चौंतीस ये वो संख्या है, ये वो मरीजों की संख्या है जिनकी जान चली गई है इटली में कोरोना की जद में आने से। ठीक होने वालों की जो तादाद है वो दस हजार नौ सौ बावन हो जाती है। इटली स्वास्थ्य के मामले में अमेरिका के बाद दूसरे नंबर पर आता है, लेकिन किस तरीके से इस वक्त वहां पर परिस्थिति है, किस तरीके से वहां पर कोरोना का ये जो विषम रूप है वो देखने को मिल रहा है, इसका अंदाजा आप इन आंकड़ों के जरिए लगा सकते हैं। इटली का लोम्बार्डी शहर इस वक्त सबसे ज्यादा प्रभावित है, जहां पर हर तीसरे दिन कोरोना के जो संक्रमण का जो मामला है वो बहुत तेजी के साथ, तिगुनी रफ्तार के साथ बढ़ रहा है। 24 घंटे का क्या कुछ आंकड़ा एक बार आपको ये जल्दी से बता देती हूं, 5910 ये 24 घंटे में उन मरीजों की संख्या सामने आई है जिनमें कोरोना की पुष्टि हुई है। 24 घंटे में 919 जान चली गई, जबकि ठीक होने की जो तादाद है वो यहाँ पर शून्य है। देखिए कितनी तेजी के साथ ये कोरोना वायरस अपने पांव पसार रहा है। इतालवी सरकार ने अपने हाथ खड़े कर दिए हैं, किसी के पास कोई सोल्यूशन नहीं है कि हम इस परिस्थिति से कब निकलेंगे और कैसे निकलेंगे। तमाम तरह के दावे किए जा रहे हैं, लेकिन इस वक्त जो सिचुएशन है, इस वक्त जो स्थिति है, उससे देश कैसे निकलेगा, उससे ये तमाम जो कंट्रीज है वो कैसे निकलेंगी, इसका जवाब किसी के पास नहीं है। अभी आप मेरे राइट हैंड साइड में ग्लोब भी देख पा रहे हैं। देखिए इस ग्लोब में जितने भी देश हैं, यानी कि दुनिया में जितने भी देश हैं, वहां पर अभी कोरोना का प्रभाव देखने को मिल रहा है। कुछ भी ऐसी जो परिस्थितियां यहाँ पर बनी हुई है, इसमें कुछ भी ऐसा नहीं है जिसमें कोई इंसान ये कह सके कि आखिर हम इन परिस्थितियों से कब बाहर निकलेंगे। 180 के तकरीबन मुल्क इस वक्त इस वैश्विक संकट का सामना कर रहे हैं। इकॉनमी चौपट हो चुकी है, लेकिन सवाल यह है कि आखिर परिस्थितियां कब बेहतर होंगी। अब बात चीन की, इक्यासी हजार तीन सौ चौरानवे केस सामने आए हैं चीन में। ये हम आपको बता रही हैं वो आंकड़े हैं जो कि अभी तक चीन से सामने आए हैं। तीन हजार दो सौ पंचानवे लोगों की जिंदगी चली गई है चीन में कोरोना की चपेट में आने से, जो कि ठीक होने वालों की जो तादाद है वो चौहत्तर हजार नौ सौ इकहत्तर है। हालांकि चीन की ओर से तमाम हमने देखा कि तमाम तरह के इंतजाम किए गए, 10 दिन में बेड तैयार किया गया है, लेकिन जो मौजूदा परिस्थिति चीन में बनी हुई है वो बहुत हद तक कंट्रोल में है, लेकिन चिंता और खतरा अभी भी बना हुआ है, जिसका अंदाजा वहां पर गवर्नमेंट को भी है, जिसका अंदाजा हर किसी को है। चीन के वुहान से शुरू हुआ और जो जानकारी निकलकर सामने आती है वो ये कि एक व्यक्ति से दस हजार लोगों में संक्रमण फैल गया। समझिए कि कितनी भयावह परिस्थिति हो गई है इस वक्त विश्व भर के सामने, क्योंकि बहुत तेजी के साथ कोरोना वायरस आम इंसान को अपनी जद में ले रहा है, दुनिया को अपनी जद में ले रहा है। चौबीस घंटे का क्या कुछ आंकड़ा एक बार आपको ये जल्दी से बता देते हैं। चौवन मामले सामने आए हैं चीन से चौबीस घंटे में। मौत का आंकड़ा तीन लोगों की जान गई है, जबकि तीन सौ निन्यानवे लोग ठीक हुए हैं। चीन में लोग तेजी से ठीक भी हो रहे हैं, चीन में तमाम तरह की फैसिलिटीज हैं, वहां पर गवर्नमेंट की ओर से तमाम तरह की सख्ती बरती गई। लेकिन देखिए कि चीन के वुहान से शुरू हुआ ये मामला किस तरीके से बढ़ रहा है और कोरोना कितनी तेजी के साथ और कितना ताकतवर कोरोना वायरस है कि इसने पूरी दुनिया को एक तरीके से रोक दिया है। आप अंदाजा लगाइए कि परिस्थितियां किस प्रकार से विषम बनी हुई है पूरी दुनिया के सामने इस वक्त। और अब बात स्पेन की, चीन के वुहान से शुरू हुआ ये कोरोना वायरस किस तरीके से यूरोप कंट्रीज को अपनी जद में ले रहा है, उसकी तस्दीक करते हुए जो आंकड़ा है स्पेन का वो आपकी टीवी स्क्रीन पर है। बहत्तर हजार दो सौ तिरपन ये उन मरीजों की संख्या है जो कि स्पेन में अभी तक जिनमें कोरोना की पुष्टि हुई है। पांच हजार छह सौ नब्बे ये वो संख्या है, ये वो लोग हैं जिन्होंने अपनी जिंदगी गंवा दी है कोरोना की जद में आने से। एक जिंदगी बेहद कीमती, और ऐसे में आप अंदाजा लगाइए कि इस वक्त पूरी दुनिया के सामने किस प्रकार की संकट की स्थिति उत्पन्न हो चुकी है। बारह हजार दो सौ पिचासी ये वो लोग हैं जो ठीक हुए। स्पेन का मैड्रिड शहर इस वक्त सबसे ज्यादा प्रभावित है, लोग घरों में कैद हो गए। विभिन्न कंट्रीज में हमने देखा इमरजेंसी लगाई गई है, विभिन्न कंट्रीज में लॉकडाउन किया गया है। आम लोगों से अपील की जा रही है कि कृपया आप अपने घर पर रहिए, लेकिन लोग मानने को तैयार नहीं है, जिस वजह से वहां पर किस तरीके से भयानक रूप देखने को मिल रहा है कोरोना का, उसका अंदाजा आप इन तमाम आंकड़ों से लगा सकते हैं जो कि हम आपको लगातार दिखा रहे हैं। पिछले चौबीस घंटे में क्या कुछ परिस्थिति है ये आप जल्दी से समझिए। छह हजार पांच सौ उनतीस, छह हजार पांच सौ उनतीस उन मरीजों की संख्या है जो कि पिछले चौबीस घंटे में निकलकर सामने आए हैं जिनमें कोरोना की पुष्टि हुई है। स्पेन में पांच सौ बाईस लोग, पांच सौ बाईस लोगों की जान चली गई है पिछले चौबीस घंटे में। ठीक होने वालों की जो तादाद है वो दो हजार नौ सौ पचास है। हालांकि बहुत जगह बहुत तेजी के साथ लोग ठीक भी हो रहे हैं, जो कि एक पॉजिटिव पहलू भी है, लेकिन समस्या ये है कि वो जो गति है वो कहीं ना कहीं बेहद धीमी हो जाती है। उसके कंपैरिजन में जितनी तेजी के साथ कोरोना अपना पांव पसार रहा है और जितनी तेजी के साथ वो लोगों को अपनी जद में ले रहा है, तमाम देशों के आंकड़े और हर आंकड़े के साथ एक सीख जिसका जिक्र हर किसी ने किया है, जिसका जिक्र प्रधानमंत्री मोदी ने भी किया है कि हमें उन तमाम देशों से सीख लेने की जरूरत है, क्योंकि विभिन्न कंट्रीज में, विभिन्न देशों में उनकी गवर्नमेंट्स के द्वारा तमाम तरह की सख्ती बरती गई, लोगों से अपील की गई, लेकिन लोग मानने को तैयार नहीं हुए, जिसकी वजह से वो भयानक परिस्थिति से इस वक्त ये तमाम देश गुजर रहे हैं। अब बात जर्मनी की, तिरपन हजार तीन सौ चालीस ये उन मरीजों की संख्या है जर्मनी में जिनमें कोरोना की पुष्टि हुई है। मौत का आंकड़ा तीन सौ पंचानवे हो जाता है। तीन सौ पंचानवे लोगों ने अपनी जान गंवा दी है। छह हजार छह सौ उनसठ लोग, ये वो लोग हैं जो कि ठीक हुए। देखिए तेजी के साथ लोग ठीक भी हो रहे हैं, लेकिन ये लाइलाज बीमारी है, इसका कोई इलाज नहीं है। इसलिए बहुत जरूरी है कि आप अपना ख्याल रखें, आप अपने घर में रहिए, क्योंकि इसका मात्र उपाय, इसका मात्र इलाज यही है कि आप अलग रहें। कोरोना वायरस बहुत तेजी के साथ ही एक से दूसरे और दूसरे से तीसरे, चौथे, पांचवें व्यक्ति में फैलता है और आप इन आंकड़ों के जरिए अंदाजा लगाइए कि इस वक्त समूचे विश्व के सामने कैसी संकट की स्थिति उत्पन्न हो चुकी है। शायद किसी ने कभी कल्पना नहीं की होगी कि एक वायरस की वजह से जिंदगी यूं थम जाएगी। उन तमाम सुपर पावर कंट्रीज में, उन तमाम दुनिया देशों में जो कि अपने आप में परिपूर्ण है, जो कि अपने आप में संपन्न है। पिछले 24 घंटे के आंकड़े क्या कुछ है ये आप समझिए। आठ हजार दो सौ चवालीस, आठ हजार दो सौ चवालीस लोग पिछले 24 घंटे में सामने आए हैं जिनमें कोरोना की पुष्टि हुई है। समझिए कितनी तेजी के साथ ये कोरोना वायरस आम लोगों को अपनी जद में ले रहा है। मौत का आंकड़ा यहाँ पर 128 हो जाता है। 128 लोग पिछले 24 घंटे में जान से हाथ धो बैठे हैं इस कोरोना की जद में आने से। ठीक होने वालों की जो संख्या है वो यहाँ पर शून्य हो जाती है। देखिए कितनी तेजी के साथ ये कोरोना वायरस लोगों में फैल रहा है और कितनी तेजी के साथ ये अपने पांव पसार रहा है। दायरा लगातार कोरोना वायरस का बढ़ रहा है, लेकिन किसी के पास कोई जवाब नहीं है कि आखिर ये परिस्थितियां बेहतर कब होंगी। अब बात ईरान की, पैंतीस हजार पांच सौ दो, पैंतीस हजार पांच सौ दो कुल मामले ईरान से सामने आए हैं जिनमें कोरोना की पुष्टि हुई है। मौत के अगर आंकड़े की बात कर ली जाए तो 2520 ये वो संख्या है, ये वो लोग हैं जिन्होंने जिंदगी गंवा दी है कोरोना की जद में आने से। समझिए कि परिस्थितियां किस प्रकार से नाजुक बनी हुई है इन तमाम देशों में, इस दुनिया में। ठीक होने की जो तादाद है वो ग्यारह हजार छह सौ।
है। इन तमाम कंट्रीज में तमाम सख्ती बढ़ती जा रही है। कहीं ना कहीं उसका ये नतीजा है कि जहां पर लोग ठीक भी हो रहे हैं, लेकिन सवाल यही है कि आखिर परिस्थितियां कब बदलेगी। सवाल यह है कि आखिर लोग इस महामारी से कब बाहर निकलेंगे। अब पिछले 24 घंटे के क्या कुछ आंकड़े ये आपकी टीवी स्क्रीन पर है। तीन हजार उन्यासी मामले सामने आए हैं। ये उन मरीजों की संख्या है जिनमें कोरोना की पुष्टि हुई है पिछले 24 घंटे में। मौत का आंकड़ा 240 है। 240 लोगों ने अपनी जिंदगी गंवा दी है। ठीक होने वालों की जो तादाद है वो 512 है। ये हर एक आंकड़ा आपसे अपील कर रहा है कि आप कृपया करके अपने घर पर रहिए, क्योंकि अगर आप अपने घर पर ही रहेंगे तभी भारत इससे उभर पाएगा, तभी भारत इससे निकल पाएगा। देखिए किस तरीके से तबाही मचाई है इस कोरोना वायरस ने। 180 के तकरीबन मुल्क हैं जो कि इस वक्त इसके चपेट में है। जी ट्वेंटी देश, सार्क देशों ने भी ये माना कि हम सबको एकजुट होना होगा, क्योंकि हमारा मुकाबला किसी देश से नहीं है, हमारा मुकाबला कोरोना वायरस से है, जो कि अपने आप में इतना ताकतवर है कि वो पल पल लोगों को अपनी आगोश में ले रहा है। फ्रांस की बात कर ली जाए तो बत्तीस हजार नौ सौ चौसठ ये उन मरीजों की संख्या है जिनमें कोरोना की पुष्टि हुई है। फ्रांस का ये आंकड़ा आपको बता रहे हैं। मौत का अगर आंकड़े की बात कर ली जाए तो एक हजार नौ सौ पंचानवे लोग, इन लोगों ने जान गंवा दी है कोरोना की जद में आने से। ठीक होने वालों की जो तादाद है वो 5703 है। ये सुखद पहलू है कि लोग ठीक भी हो रहे हैं, लेकिन समझिए कि ये लाइलाज बीमारी है, इसका कोई सोल्यूशन नहीं है। लेकिन इसके लिए बहुत जरूरी है कि हम और आप सावधानी बरतें, हम और आप सतर्क रहें। पिछले 24 घंटे के क्या कुछ आंकड़े ये आपको एक बार जल्दी से बता देते हैं। 3809 ये उन मरीजों की संख्या है जो कि पिछले 24 घंटे में निकल कर आए हैं जिनमें कोरोना की पुष्टि हुई है। 299 ये मौत का आंकड़ा है। समझिए 24 घंटे में 299 लोगों की जान गई है। ठीक होने वालों की जो तादाद है वो शून्य है। इस बात से आप अंदाजा लगाइए कि हर एक मिनट में कितनी जानें जा रही हैं। पिछले 24 घंटे का लगातार हम आपको विभिन्न देशों के आंकड़े दिखा रहे हैं और इस अपील के साथ कि अभी भी वक्त है आप संभल जाइए, अभी भी वक्त है कि आप सतर्क हो जाइए। अब बात यूनाइटेड किंगडम की, 14,543 मामले सामने आए हैं यूनाइटेड किंगडम से जिनमें कोरोना की पुष्टि हुई है। सात सौ उनसठ जानें चली गई हैं कोरोना की जद में आने से। ठीक होने वालों की जो तादाद है वो बेहद कम, 135 यहां पर है जो लोग ठीक हो पाए हैं। यूके, जहां पर ब्रिटेन के प्राइम मिनिस्टर बोरिस जॉनसन में भी कोरोना की पुष्टि हो चुकी है। इसके अलावा शाही महल में भी इस कोरोना ने दस्तक दे दी है। प्रिंस चार्ल्स में कोरोना की पुष्टि हुई है। समझिए कि संक्रमण कितनी तेजी के साथ बढ़ता हुआ, और कोरोना वायरस किसी दीवार को नहीं जानता, ये किसी को भी हो सकता है, लेकिन मात्र विकल्प यही है कि हम इससे बचे। 24 घंटे के क्या कुछ आंकड़े ये आपको जल्दी से बता देते हैं। दो हजार दो सौ।
मामले सामने आए हैं पिछले 24 घंटे में। और यहाँ पर जो सबसे ज्यादा प्रभाव अगर कहीं पर देखा जा रहा है तो वो लंदन में देखा जा रहा है। मौत का जो आंकड़ा है वो यहाँ पर एक सौ इक्यासी है। देखिए कितनी तेजी के साथ ये कोरोना वायरस आम इंसान को अपनी आगोश में ले रहा है। ठीक होने वालों की जो तादाद है वो यहाँ पर शून्य है। हमारा मकसद यही है कि हम इन आंकड़ों को आपको दिखाएं और आपको समझाएं कि अभी भी वक्त है कि हम चेत जाएं। देखिए किस तरीके से तमाम जो कंट्रीज हैं, विकसित देश, विकासशील देश, जिनके पास तमाम तरह की चीजें हैं, जिनके पास तमाम तरह की फैसिलिटीज हैं, लेकिन किस प्रकार से कोरोना के आगे वो तमाम चीजें बहुत छोटी नजर आती हैं, इसका अंदाजा आप इन तमाम आंकड़ों के जरिए लगा सकते हैं। बात स्विट्जरलैंड की, तेरह हजार दो सौ पंचानवे, तेरह हजार दो सौ पंचानवे केस अभी तक स्विट्जरलैंड से सामने आए हैं जिनमें कोरोना की पुष्टि हुई है। मौत का आंकड़ा 240 लोगों की जान चली गई है स्विट्जरलैंड में इसकी जद में आने से। ठीक होने वालों की जो तादाद है वो 1530 है। किसी देश में बहुत तेजी के साथ लोग ठीक हो रहे हैं, किसी देश में बहुत धीमी गति है इसकी। लेकिन एक बात आप याद रखिए कि कोरोना का कोई इलाज नहीं है, ये एक लाइलाज बीमारी है। जो बड़े-बड़े साइंटिस्ट हैं, जो एक्सपर्ट्स हैं, उनके पास भी सोल्यूशन नहीं है कि कैसे बचे इस पैंडेमिक से, कैसे बचे इस महामारी से। पिछले 24 घंटे के क्या कुछ आंकड़े हैं ये आप समझिए। 1116 ये उन मरीजों की संख्या है, ये उन पेशेंट्स की संख्या है जो कि पिछले 24 घंटे में सामने आए हैं जिनमें कोरोना की पुष्टि हुई है। मौत का आंकड़ा यहाँ पर उनतालीस हो जाता है जो कि अब पिछले 24 घंटे में सामने आए हैं, जो कि पिछले 24 घंटे में जिनकी जिंदगी जा चुकी है। अब बात साउथ कोरिया की, वहां पर क्या कुछ तस्वीर है ये आप समझिए। नौ हजार चार सौ अठहत्तर ये उन मरीजों की संख्या है जिनमें अभी तक साउथ कोरिया में कोरोना की पुष्टि हुई है। 144 मौतें हो चुकी हैं वहां पर कोरोना की जद में आने से। ठीक होने की जो तादाद है वो 4813 है। समझिए तमाम जैसे कंट्रीज हैं उनके पास तमाम तरह की सुविधाएं हैं, तमाम तरह की फैसिलिटीज हैं और भारत के मुकाबले ये फैसिलिटीज कई ज्यादा बहुत कंट्रीज में हैं, लेकिन बावजूद वहां पर किस तरीके से इस कोरोना ने तबाही मचाई है, किस तरीके से जिंदगी छीन ली है, इसका अंदाजा इन तमाम आंकड़ों के जरिए आप लगाइए। अब बात पिछले 24 घंटे की, 146 मामले सामने आए हैं पिछले 24 घंटे में साउथ कोरिया से जिनमें कोरोना की पुष्टि हुई है। मौत का आंकड़ा यहां पर 5 हो जाता है, जबकि ठीक होने वालों की जो तादाद है वो 305 है। ये स्थिति जिसका सामना इस वक्त समूचा विश्व कर रहा है, इससे हम कब बाहर निकलेंगे, ये सवाल शायद हर किसी के जहन में हो सकता है, लेकिन जवाब किसी के पास नहीं है। अब बात बेल्जियम की, आपकी टीवी स्क्रीन पर बेल्जियम का आंकड़ा है 9134, 9134 लोगों में अभी तक कोरोना की पुष्टि हुई है बेल्जियम में। मौत का आंकड़ा तीन सौ तिरपन है, ठीक होने वालों की जो संख्या है वो एक हजार उनहत्तर है। देखिए, बहुत जगह पर लोग ठीक भी हो रहे हैं, लेकिन अब सवाल यह है कि आखिर ये परिस्थितियां इस तरीके से जो बनी हुई है उससे हम कब निकलेंगे। अब पिछले 24 घंटे का क्या कुछ अंतर है, क्या कुछ आंकड़ा है, ये आप समझिए। 1850, 1850 लोग सामने आए हैं जिनमें कोरोना की पुष्टि हुई है। मौत का आंकड़ा चौसठ है। चौसठ लोगों ने अपनी जिंदगी गंवा दी है। ये भयानक परिस्थिति है पूरे दुनिया के सामने, पूरे विश्व के सामने। ठीक होने की जो तादाद है वो यहाँ पर 205 है। महज 205 लोग हैं जो कि ठीक हो पाए हैं। लेकिन आप समझिए कि परिस्थितियां किस प्रकार से बनी हुई हैं, क्योंकि कोरोना वायरस ने आम लोगों को कहीं ना कहीं खौफ में डाल दिया है। पूरी दुनिया में इस वक्त जो सबसे बड़ी महामारी है वो है कोरोना। नीदरलैंड की बात कर ली जाए तो 8603, 8603 मरीजों की संख्या है जो अभी तक नीदरलैंड से सामने आए हैं जिनमें कोरोना की पुष्टि हुई है। मौत का आंकड़ा 546, ये वो लोग हैं जिन्होंने अपनी जिंदगी गंवा दी है। ठीक होने वालों की जो तादाद है वो 3 है। समझिए कि परिस्थितियां किस प्रकार से भयानक बनी हुई हैं। 24 घंटे का आंकड़ा क्या है ये भी हम आपको दिखा रहे हैं। 1172 पिछले 24 घंटे में, देखिए कितनी तेजी के साथ ये संक्रमण फैल रहा है। पिछले 24 घंटे में 1172 को लोग सामने आए हैं जिनमें कोरोना की पुष्टि हुई है। मौत का आंकड़ा 112 लोगों ने जिंदगी गंवा दी है कोरोना की जद में आने से। यह स्थिति बहुत भयावह इस वक्त बनी हुई है पूरी दुनिया के सामने और हम आपको कतई डरा नहीं रहे हैं, बल्कि हम आपको सचेत कर रहे हैं कि अभी भी वक्त है कि हम संभल जाए, क्योंकि विभिन्न कंट्रीज में, विभिन्न देशों में किस प्रकार से तमाम जो चीजें हैं, किस प्रकार से कोरोना ने तबाही मचाई है, इसका अंदाजा आप इन आंकड़ों के जरिए लगाइए। अब बात ऑस्ट्रिया की, 7,712 मामले सामने आए हैं ऑस्ट्रिया से जिनमें अभी तक कोरोना की पुष्टि हुई है। मौत का जो आंकड़ा है वो यहाँ पर अड़सठ हो जाता है, जिनमें जो लोग जिंदगी जिन्होंने अपनी गंवा दी है कोरोना की जद में आने से। ठीक होने वालों की जो तादाद है वो 225 है। ये वो आंकड़ा है, ये वो संख्या है जो कि अभी तक पाए गए हैं जिनमें कोरोना की पुष्टि हुई है। पिछले 24 घंटे का क्या कुछ आंकड़ा है ये आप समझिए। सात सौ अट्ठासी, 788 मामले पिछले 24 घंटे में सामने आए हैं। मौत का जो आंकड़ा है वो यहाँ पर 10 हो जाता है। देखिए कितनी तेजी के साथ कोरोना वायरस फैल रहा है, क्योंकि बहुत आसानी के साथ हम बोल सकते हैं, लेकिन जो परिस्थितियों का जो अंदाजा है वो आप इन आंकड़ों के जरिए लगाइए। अब पाकिस्तान में, पड़ोसी मुल्क में किस तरीके से स्थिति है ये आप जरा समझिए। 1412 मामले सामने आए हैं। ये उन मरीजों की संख्या है जो कि अभी तक पाकिस्तान से निकलकर सामने आए हैं जिनमें कोरोना की पुष्टि हुई है।
11 मौतें हुई हैं, 11 मौत, 11 जिंदगी गई है पाकिस्तान में कोरोना की जद में आने से। ठीक होने वालों की जो तादाद है वो यहाँ पर महज 25 है। पिछले 24 घंटे में क्या कुछ आंकड़े हैं ये हम आपको बताते हैं। एक सौ बहत्तर, एक सौ बहत्तर मामले सामने आए हैं पिछले 24 घंटे में पाकिस्तान से, जिनमें कोरोना की पुष्टि हुई है। ठीक होने वालों की जो तादाद है वो 2 है। ये तमाम ऐसी कंट्रीज जिनका जिक्र हम लगातार कर रहे हैं और इसी अपील के साथ कि प्लीज आप अभी भी संभल जाइए, प्लीज आप अपने घर पर रहिए, लॉकडाउन की पालना करें, तभी मिलकर हम ये आंकड़ों को कम कर पाएंगे जो कि इस वक्त आप अपने टीवी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। भारत के आंकड़े 930 प्लस, इसका मतलब आप समझ रहे हैं कि कितनी तेजी के साथ ये कोरोना वायरस अपने पांव पसार रहा है। मौत का जो आंकड़ा है वो यहाँ पर 21 है, 21 लोगों की जान चली गई है इस कोरोना की जद में आने से। हमारे देश में ठीक होने वालों की जो तादाद है वो 80 पार है। हालांकि कुछ लोग ठीक भी हुए हैं, लेकिन देखिए कि आंकड़ा किस तरीके से स्थिति को बयान कर रहा है। इसका एकमात्र उपाय यही है, इसका एकमात्र इलाज यही है कि हम और आप अपने घर में रहें, हम और आप तमाम दिशा निर्देशों की पालना करें। पिछले 24 घंटे में क्या कुछ अंतर है ये मैं आपको बता देते हैं जल्दी से। 150 से ज्यादा मामले सामने आए हैं, 150 से ज्यादा मरीज सामने आए हैं जिनमें कोरोना की पुष्टि हुई है। जो मौत का आंकड़ा है वो 2 है, ठीक होने वालों की जो तादाद है वो यहाँ पर 10 हो जाती है। 10 लोग ठीक हुए पिछले 24 घंटे में। लेकिन ये जो आंकड़ा है भारत का, हम सबकी जिम्मेदारी है कि हम उन आंकड़ों को कम करें, हम लॉकडाउन की पालना करें, क्योंकि मात्र अलग थलग होने से ही हम कोरोना को मात दे पाएंगे, हम भारत को इन परिस्थितियों से उभार पाएंगे। अब बात विश्व की, संपूर्ण विश्व में किस तरीके से कोरोना का कहर देखने को मिल रहा है ये आप इन आंकड़ों के जरिए अंदाजा लगाइए। छह लाख चौदह हजार नौ सौ पांच ये उन मरीजों की संख्या है जिनमें कोरोना की पुष्टि हुई है। मौत का जो आंकड़ा है वो अट्ठाईस हजार तीन सौ बासठ है। ठीक होने वालों की जो तादाद है एक लाख सैंतीस हजार चार सौ बाईस है। ये कुल मामला है, ये कुल स्थिति इस वक्त बनी हुई है पूरे विश्व के सामने, क्योंकि ये सबसे बड़ी महामारी है जिससे दुनिया कब उभरेगी शायद इसका जवाब किसी के पास नहीं है। पिछले 24 घंटे का क्या कुछ अंतर है ये आप जल्दी से समझिए। चौसठ हजार चार सौ पैंसठ ये मामले पिछले 24 घंटे में सामने आए हैं जिनमें विश्व भर में कोरोना की पुष्टि हुई है। मौत का आंकड़ा 2512 हो जाता है। ठीक होने वालों की जो तादाद है वो पांच हजार तीन सौ उनतीस है। ये पिछले 24 घंटे का आंकड़ा है और आप इसके जरिए अंदाजा लगाइए कि किस तरीके से कितनी तेजी के साथ कोरोना वायरस अपने पांव पसारता हुआ और किस तरीके से भयावह स्थिति बनी हुई है संपूर्ण विश्व में। ऐसे में परिस्थितियां और ना बदतर हो, परिस्थितियां और भयानक ना हो, इसके लिए विभिन्न कंट्रीज में, विभिन्न देशों में उनके सरकार के द्वारा तमाम तरह के कदम उठाए गए हैं। लेकिन यहाँ पर ज़रूरी है कि हम उन तमाम कंट्रीज से सीख लें, हम परिस्थितियों को समझें और हम और आप घर में रहें, सरकार का साथ दें, तभी हम इस महामारी से निकल पाएंगे। एक बहुत छोटे से ब्रेक का यहाँ पर वक्त हो गया है, लेकिन जब ब्रेक के उस पार लौटेंगे तब बात होगी कि भारत में किस तरीके से कोरोना का कहर देखने को मिल रहा है। एक बहुत ही छोटे से ब्रेक के लिए।